नमस्ते मेरे दर्शकों, आपका स्वागत है मेरे चैनल Durga Tarot में और मैं हूं आपकी टैरो रीडर वैशाली शर्मा। और जैसा कि आपको पता है, हमारा चैनल पर्सनल सर्विसेज प्रोवाइड करता है, Personal tarot reading, personal हवन सेवाएं और पर्सनल माला जप, है ना। और इसके साथ साथ जो सेवन सितंबर है, सात सितंबर से आप जानते हैं गणपति जी विराजमान हो रहे हैं, बैठ रहे हैं। तो अगर आप गणपति जी के नाम के जो स्पेशल हवन हैं ऑफर्स में चलेंगे वो पूरे ग्यारह दिन, तो आप वो ले सकते हैं, है ना। और ये जो हवन करवाए जाएंगे गणेश जी के दिनों में, ये स्पेशली होते हैं आपकी खुशहाली के लिए और अबंडेंस ऑफ पॉजिटिविटी आपके लाइफ में आए, रिद्धि सिद्धि आपकी लाइफ में आए और जो भी दुख दलिद्री है, शोक है, पीड़ा है, वो दूर चली जाए, है ना। मतलब कि जो भी ऐसी लो वाइब्रेशन है, कोई रुकावट है, रोक है, रुकावट है, ब्लॉकेजेस है, या ऐसा है कि मनी आने में रुकता है, है ना, तो या हेल्थ में कभी-कभी आपको ऐसा लगता है कि हमेशा मन भटका रहता है, माइंड में अगर नेगेटिविटी चलती रहती है, ऐसे थॉट आते हैं हमेशा डर वाले, घबराहट वाले, परेशानी वाले, तो ये सारी चीज़ों से निजात पाने के लिए ये जो गणेश जी के दिन हैं ये बहुत शुभ दिन रहते हैं, क्योंकि गणेश जी विघ्नहर्ता हैं, तो उनके जो हवन हैं वो स्पेशली बनाए गए हैं, स्पेशल हवन्स हैं, तो वो सात सितंबर से चालू हैं। आप कभी भी कांटेक्ट करके अपने नाम से बुकिंग कर सकते हैं। और मेजर माइनर हवन्स हैं, ठीक है। तो जो मेजर हवन्स हैं वो बड़े लेवल पर होते हैं और वो थोड़े एक्सपेंसिव रहते हैं, और माइनर हवन रहते हैं जो कि आपको आ, सही बैठ सकते हैं, है ना। तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और, और भी वैरायटी ऑफ हवन तो हमारे यहाँ हमेशा चलते रहते हैं, हर महीने हर दिन, है ना। तो आप ले सकते हैं ये हवन और माला जप, जो कि आपको Positive Energy देंगे, Protection देंगे, है ना। अब हम आते हैं आज की टैरो रीडिंग पर। तो आज की टैरो रीडिंग है कि काली माँ का आपके लिए क्या संदेश है। तो पहले ही आपकी कार्ड शफल करके रखे थे, देखते हैं इसमें क्या बेसिक मैसेज आया है। तो देखिए यहाँ पे आपका जो मैसेजेस आए हैं वो खासकर आए हैं बहुत बड़े जो आपके लाइफ में चेंजेस हो रहे हैं उससे रिलेटेड, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये है, आप ये समझिए ये जो चेंजेस हैं ये हैं किसी पर्सन से रिलेटेड, ठीक है। अब आपकी लाइफ में कोई एक पर्सन रहा है कुछ समय, मान लीजिए सात आठ साल मान लो, कुछ लोगों के लिए ईयर हैं और कुछ लोगों के लिए जो लास्ट सेवन एट मंथ रहे हैं, मान लीजिए ये जो पूरा साल रहा है, क्योंकि अगस्त में ये रिकॉर्ड हो रही है, तो मतलब ये जो पूरा साल रहा है 2024, ये उससे रिलेटेड मैसेज है। और वैसे ये रीडिंग टाइमलेस है, तो कभी भी जब भी आप देख रहे हैं तो यहाँ से सात आठ साल पहले या फिर सात आठ महीने जो लास्ट रहे हैं आपके, उसमें देखो कुछ बहुत ज़्यादा चीज़ें बदली हैं, ट्रांसफॉर्म हुई हैं, ठीक है। मतलब ये समझिए ये जो आपका समय था ये ट्रांजिशन प्रोसेस में था, ट्रांजिशन स्टेट में था, ठीक है। अब यहाँ पे आपको ये समझना होगा कि ये जो ट्रांजिशन स्टेट है आपका या होता है, इसमें क्या है, चीज़ें स्थिर नहीं होती हैं। मतलब कि ये वो समय होता है, ये वो दौर होता है जहाँ पे चीज़ें बदल रही होती हैं, है ना, पुरानी से नई में तब्दील हो रही होती हैं, बदल रही होती हैं। तो बदलाव हमेशा ही चीज़ों को तोड़ता मरोड़ता फिर नया बनाता है, है ना। तो समझ लीजिए ये जो पूरे आपके सात आठ महीने या साल रहे हैं, ये डेफिनेटली आप पर बहुत भारी रहे होंगे एक्सपीरियंस वाइज, है ना। और ख़ासकर जो एक पर्सन आपकी लाइफ में कनेक्टेड था इन चेंजेस में, इस इंसान के अंदर अब आप एक नया तरीके का बदलाव देख पाएंगे। क्योंकि देखिए यहाँ पे पहली बात ये है कि ये जो आपका जो भी प्रोसेस था बड़ा दुख भरा रहा है, आपने बहुत दुख देखे हैं हर बार। मतलब ये है एक जो कहते हैं ना, आ, बुरी हवा सी चल रही थी, मान लो ऐसा कुछ था, है ना, कि हर चीज़ जो आप कर रहे थे, हर चीज़ आप जो चाह रहे थे उसकी ऑपोजिट ही हो रहा था और आपको मजबूरी में गलत डायरेक्शन में जाना पड़ रहा था जहाँ पर आप नहीं जाना चाहते थे। मतलब यहाँ पर शायद ऐसा होगा कि आपके जो कुछ प्लान्स थे, कोई सपने थे या कोई इच्छाएं थी, आपको उनका गला घोटना पड़ा या उनको बैक बर्नर पर रखना पड़ा, कभी आप अपने लिए कुछ नहीं कर पाए, है ना। तो ये सब चीज़ें देखिए, एक बात ये समझनी होगी आपको, ये डिवाइनली ऑर्केस्ट्रेटेड होती है, है ना। और दूसरी बात क्या है, देखो आपको ये जानने समझने की ज़रूरत है कि बाहर कितनी भी बुराई हो, कितनी भी बुरी हवा हो या कितनी भी मिसअंडरस्टैंडिंग हो या कितने भी जो ऐसे कहते हैं ना झूठे आक्षेप हों, ब्लेम हो या चंट चालाक लोग हों, लेकिन आपको यहाँ पर जो काली माँ है वो ये बताना चाहती हैं कि जो देवदूत होते हैं ना, मतलब स्पिरिट गाइड्स हैं, जो भगवान के एनर्जी होती है ना एंजल्स वाली, वो एक ही काफ़ी होती है ये सारी बुराई को काटने के लिए।
है ना। और दूसरी बात आपको ये समझना है कि जो भगवान की प्लान होता है, काली माँ का प्लान है, काली माँ के जो दूत हैं वो आपको कभी गलत डायरेक्शन में नहीं लेकर जाएंगे। हाँ, हो सकता है उस पल, उस क्षण आपको शायद लग रहा था या होगा कि आप पर सारे पहाड़, दुख के पहाड़ टूट पड़े हैं, बहुत बोझ है, बहुत बर्डन है और पता नहीं अब यहाँ से आप कहाँ जाओगे, क्या होगा, है ना। या फिर हो सकता है आपका दौर अभी ऐसा चल रहा है, शायद आप बीच में कुछ लोग ऐसे हैं जो इस दौर से गुज़र चुके हैं और आपका एक फाइनली अब आपको एक कहते हैं ना पीसफुल स्टेज मिली है, एक स्थिर स्टेज मिली है, शांति वाली स्टेज मिली है कि हाँ यार यहाँ से चीज़ें अब मैं समझ कर मेरे कंट्रोल में है या मुझे समझ आ रहा है क्या हो रहा, क्यों हो रहा है ना। लेकिन यहाँ मैं यहाँ कैचअप कर रही हूँ, कुछ लोगों की एनर्जी ऐसी है कि आप अभी भी इस दौर से गुजर रहे हैं, ठीक है, बीच में आप midst of this transition state हैं आप, ठीक है। तो देखो यहाँ पे काली माँ, देखो कोई भी हो, काली माँ का संदेश पहले तो ये है कि आप प्रोटेक्टेड हैं हर तरीके से, ठीक है। और अगर आप अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर या अपनी भाई देखो सेक्सुअलिटी को लेकर या या फिर आपकी जो, अगर आप फीमेल है तो मुझे लगता है आप अपनी बॉडी को लेकर परेशान हैं, आपके पीरियड्स में फ्लक्चुएशन आ रहा है, या कोई ऐसा इंसान है जो आपको ब्लैकमेल कर रहा है, या ऐसे कोई आपको जिससे डर लग रहा है या परेशानी हो रही है, है ना, तो या जिसकी ईविल आई है आप पर, अगर आपको ऐसा लग रहा है तो काली माँ कह रही हैं कि आप पहली बात तो प्रोटेक्टेड हैं, काली माँ का आप पर बहुत ज़्यादा Protection है। और दूसरी बात ये है, आप ये समझिए कि आपका जो माइंड है वो भी प्रोटेक्टेड है, आप निश्चिंत रहें, आप अपनी तरफ से कोई गलती नहीं करेंगे। आप अपनी तर, आपका जो जो कहते हैं ना, अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई ऐसी एनर्जी है जो शायद आपसे गलत बुलवाएगी या बैड कर्मा करवाएगी, या हो सकता है ये कोई ऐसा पर्सन है जो कि एनर्जेटिक वर्क करता है, या आपको ऐसा लग रहा है कि आप पर जो स्पेल वर्क है या वशीकरण है, या ऐसा अगर आपको ऐसा लग रहा है कि कुछ आप आप कहीं किसी और चीज़ों की इन्फ्लुएंस में आकर कहीं कुछ अपने ही अपना नुकसान ना कर लें, तो काली माँ कह रही हैं ये सारे थॉट्स आप मत रखिए, क्योंकि यहाँ पे गारंटीड आप प्रोटेक्टेड हैं, ठीक है। और अगर आपकी बच्ची है तो आपकी बच्ची भी प्रोटेक्टेड है। और उसके साथ साथ आपको बस ये मान के रखना है, जो आप अपना, मुझे लगता है आप भी अपना कुछ स्पिरिचुअल काम करते हैं, ठीक है, आप कुछ तो जो भी, जिस भी आप धर्म के हैं, आप किसी न किसी पावर में बिलीव करते हैं या कोई आपकी रिचुअल है जो आप करते हैं, चाहे वो दो अगरबत्ती लगाना हो या सूर्य को जल देना हो या कुछ भी करना हो, है ना। तो अगर आप वो करते हैं तो यहाँ पर काली माँ आपसे कह रही हैं कि वो जो आपका काम है, पूजा पाठ है, जो आपकी भक्ति है, आपका फेथ है, वो बहुत स्ट्रांग है, यहाँ स्ट्रांग क्लियरली दिख रहा है, ठीक है। तो ऐसी कोई भी अगर बाहर की मैन्युपुलेटिव एनर्जी है जो किसी भी तरीके से, चाहे वो स्पिरिचुअली मैन्युपुलेट करना चाहते हैं आपको, या अगर आपको ऐसा लग रहा है कि चाहे वो आपको बातों से मैनिपुलेट करना चाहते हैं या आपके फैमिली मेम्बर्स को मैनिपुलेट करना चाहते हैं, तो ये सब चीज़ों से आपकी ही जो खुद का विश्वास और पूजा है वो आपको प्रोटेक्ट कर रही है। और ये जो नेगेटिव एनर्जी है ये यहाँ से आ, बिल्कुल तड़प के भाग जाएगी, है ना। और आपको ये समझना है इस समय कि देखो ये जो ट्रांजिशन स्टेट आपका चल रहा है ये आपको हैवी लग रहा है, है ना, लेकिन ये भी काली माँ ने आपकी लाइफ में किया है ताकि आपके लाइफ में एक फ्रेश स्टार्ट आ सके, है ना, फ्रेश स्टार्ट आ सके और आप अपनी लाइफ को में नए नई मीनिंग ढूंढ सको, अपनी लाइफ को एक नया नज़रिया देख सको, है ना। अभी तक क्या है, ये नहीं कि सिर्फ दूसरों के साथ भाई ठीक है जाने दो, ठीक है जाने दो करके जैसे लाइफ काटते हैं ना, या या फिर ये अपन सोचते हैं कि अरे क्या होता छोड़ो, अरे क्या, मतलब ये होता कि अभी तक आप हमेशा से कम्युनिटी के हिसाब से चल रहे थे, अपने आप को झुटला झुटला कर, अपनी बातों को मन को दबा दबा कर, या फिर हमेशा ये सोचना कि जैसा चल रहा है चलते रहो, है ना। तो ये सब जो चीज़ें हो रही हैं ये एक तरीके से आपकी ग्रोथ है, ठीक है। और ये प्योरली डिवाइनली गाइडेड है। आप इसमें कुछ भी अपना देखिए, पहली बात तो अगर ये ट्रांजिशन स्टेट जैसा कि मैंने बताया, इसमें चीज़ें टूटती हैं, नई बनती हैं, ठीक है, तो ये पेनफुल होता है। पर लेकिन यहाँ पर काली माँ चाहती हैं कि आप इस प्रोसेस को भी प्यार करें, एक्सेप्ट करें, क्योंकि आप जितना ज़्यादा इसको इससे डरोगे, चाहोगे कि ये बंद हो जाए, रुक जाए, बस अब नहीं, अब और नेगेटिविटी नहीं चाहिए, अब और ये सब नहीं करना है, जितना आप इसको रोकना चाहोगे, जितना आप फाइट करना चाहोगे, तो ये आपके लिए और भारी होती जाएगी, है ना। तो काली माँ चाहती हैं कि ये सब काली माँ की निगरानी में ही हो रहा है, आपके अच्छे के लिए हो रहा, आपकी बेहतरी के लिए हो रहा, आपकी मैच्योरिटी के लिए हो रहा, ठीक है। बात ये होती है एक मैच्योरिटी मतलब माइंड का, जैसे आप यहाँ ये कार्ड देख सकते हैं क्लियरली एस ऑफ वॉन्ड्स आया है। यहाँ पे ये है कि आप अपना खुद की समझदारी ग्रो कर सकें, है ना, ताकि आप सही डिसीजन ले सकें और आप देख सकें कि चीज़ें जो हैं, जो आपको अभी तक ऐसा लग रहा था कि इतनी डिफ़िकल्ट है, पर वो डिफ़िकल्ट नहीं है, वो जबकि इतनी आसान है, सिंपल है और सारी की सारी एक वन डायरेक्शन में ही जाती हैं, है ना। आपको कुछ भी जो कन्फ्यूजन था आपके माइंड में, वो सारा कन्फ्यूजन हटाने के लिए काली माँ ये कर रही हैं, ताकि आपको देखो एक तरीके से क्लैरिटी आ सके। क्योंकि अभी क्या है, मुझे ऐसा लगता है आपने अंधाधुंध डिसीजन लिए, जिसने जो बोल दिया वो कर दिया, जो जो कहते हैं ना कि अरे जाने दो, कर दो यार, क्या होता, कर दो क्या होता है ना, तो बहुत कैजुअली आपने किया है, पर लेकिन आपको चीज़ें अब क्या है समझ आने लगी कि ये सब चीज़ों का मतलब क्या था, है ना। तो वही है, आपकी खुद की एक इंडिविजुअलिटी बनने के लिए और समझदारी के लिए ये सारा प्रोसेस हो रहा है। और विश्वास रखिए आपको फ्रेश स्टार्ट बिल्कुल मिलने ही वाला है। और आप ना अब इस स्टेट में आ जाओगे, सेल्फ लव वाले स्टेट में, है ना, कि आपको जब देखो भाई इंसान जब तक ही परेशान रहता है, जब तक उसे चीज़ें समझ नहीं आती हैं, तब तक फ्रस्ट्रेशन होता है। पर जैसे ही ये ट्रांजिशन स्टेट है ये कंप्लीट हो जाएगा तो आपको चीज़ें समझ में आ जाएगी कि भाई मेरे साथ ऐसा हुआ तो क्यों हुआ, वो हुआ तो वो क्यों हुआ, इतना दुख क्यों मिला, इतना ज़्यादा जो मुझे गलत लग रहा था पर वो एक्चुअली में गलत नहीं, वो आपके अच्छाई के लिए था, है ना। तो ऑब्वियसली आप क्या है, फिर आप हायर माइंड से सोचने लगेंगे, थर्ड आई से सोचने लगेंगे कि हाँ भाई जैसा मुझे दिख रहा था उससे भी ज़्यादा ऊपर कोई एक सत्य है, उससे भी ज़्यादा ऊपर का कोई एक प्लान होता है, है ना, अच्छाई होती। तो इसलिए ये सब हो रहा है। तो ये काली माँ का आपके लिए संदेश है। और Protection के लिए तो आप बिल्कुल चिंता ना करें, आप प्रोटेक्टेड हैं, आपका घर परिवार प्रोटेक्टेड है, आपकी बच्ची प्रोटेक्टेड है और आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी आप Personal Tarot Reading और हवन के लिए कांटेक्ट कर सकते हो। काली माँ हवन भी अवेलेबल हैं रक्षा कवच के लिए और Protection के लिए, तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में।